Okay, so hello and welcome guys, welcome back to Omnibulls. This is Hardeep Malik and चलिए देखते हैं हम कल bank nifty को किस तरीके से ट्रेड कर सकते हैं। तो bank nifty अगर आप देखोगे कि हमारे जो ऑडियंस है जनरली bank nifty इतना ट्रेड करते नहीं है, तो अब से मैं stocks के ऊपर भी वीडियो बनाया करूँगा कि किस तरीके से आप जो है कुछ सिलेक्टेड stocks को जो कुछ ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन लेवल पे है उसको आप ट्रेड कर सकते हो। तो एक बार बस जस्ट फॉर द सेक एक बार bank nifty डिस्कस कर लेते हैं, क्योंकि इस वीडियो बनाने से मेरे को भी थोड़ा फ़ायदा होता है, क्योंकि मेरा भी माइंड फिर थोड़ा क्लियर बन जाता है कि मैं किस तरीके से अप्रोच करने वाला हूँ next week को, राइट। तो अब यहाँ पे देखोगे कि पहले ये एक्चुअली इस रेंज के अंदर बना हुआ था bank nifty एंड उसके बाद इसने लास्ट वीक जो था एक बार ब्रेक डाउन करने का इसने ट्राई किया था। लेकिन जनरली क्या होता है, अगर अप ट्रेंड में मार्केट चलता है तो फिर एकदम से अगर रेड कैंडल बनती है तो उसके बाद गैप अप ओपनिंग के बाद वो कवर कर देता है पूरा ही। तो यहाँ पे भी आप देखोगे कि यही एग्जैक्टली ऐसे हुआ था, क्योंकि जैसे ही डाउन ट्रेंड जो शुरू होता है उसमें एक्चुअली गैप डाउन या फ्लैट ओपनिंग चाहिए होती है हमें नीचे आने के लिए। अगर एकदम से गैप अप खुल जाता है तो फिर वो सारी शॉर्ट कवरिंग एकदम से आ जाती है, क्योंकि जिन लोगों ने यहाँ पे हैवी क्वांटिटी में सेल किया था वो लोग अपना शॉर्ट्स कवर करने आ जाते हैं, राइट। तो अब यहाँ पे देखोगे एक बार आवरली चार्ट पे देख लेते हैं कि किस तरीके से बन रहा है। तो आप देखोगे कि रेंज में वापस से ये वहीं पे आ गया जहाँ पे पहले चल रहा था। यहाँ पे एक जो ये रेंज डिफाइन थी 44,400 से लेकर 43,400 तक, तो यहाँ पे जो है ये हज़ार पॉइंट की रेंज है, इसी के अंदर ये घूम रहा है। तो चांसेस है कि मंडे को मुझे नहीं लगता कि ये या तो इधर ब्रेकआउट कर देगा या नीचे कहीं ब्रेकडाउन कर देगा। तो थोड़ा सा एक sideways मोमेंटम यहाँ पे हमें एक्सपेक्ट करना पड़ेगा, क्योंकि मार्केट ने जो है ऑलरेडी हज़ार पॉइंट नीचे आके हज़ार पॉइंट वापस ऊपर इसने कवर कवर कर दिया है। तो अब थोड़ा पॉज लेना एक बार ही बनता है। ओके, तो हम क्या करेंगे, मंडे के दिन पे स्टैडल या स्टैंगल टाइप की चीज़ आप थोड़ा सेल कर सकते हो, या फिर जो ये वाली रेंज मैंने डिफाइन की हुई है forty four thousand four hundred का C E and forty three thousand four hundred का पीई आप सेल कर सकते हो। एंड जैसे ही कहीं पे भी किसी पे टच करता है तो आप दूसरी साइड को बुक करके ऊपर की तरफ उसको शिफ्ट कर सकते हो। इस तरीके से आपका क्या रहेगा कि एक वेल डिफाइंड स्ट्रैटेजी हो जाएगी। एंड अगर ये ऊपर फिर से ब्रेकआउट करता है तो इसको बुक करके पूरी रेंज को आप अपर में शिफ्ट कर सकते हो, तो वो एक ब्रेकआउट माना जाएगा। लेकिन इसको आप तब मत कीजिएगा जब ये डायरेक्टली अगर जा रहा है। अगर मान लीजिए बिना किसी रेड कैंडल बनाए अगर ये ऊपर ऊपर चला गया तो हम थोड़ा सा वेट ही करेंगे, तब हमें ज़्यादा शिफ्ट करने की ज़रूरत नहीं है एग्रेसिवली। अगर मान लीजिए स्लो एंड स्टडी जाता है तब तो एक्चुअली टाइम भी थोड़ा बर्न आउट हो जाएगा एंड तब तक आपको प्रॉफिट भी मिल चुका होगा। तो मंडे के दिन पे यही रहेगा, एक पोजिशनल ट्रेड आप इसमें प्लान कीजिए बजाय कि intraday में। अगर intraday में कर रहे हैं तो वही स्ट्रैडल स्ट्रैंगल ही आपको करना पड़ेगा एंड कैरी फॉरवर्ड करना भी एक ठीक यहाँ पे माना जा सकता है, राइट। तो देख लेते हैं एक बार फिफ्टीन मिनट्स charts पे किस तरीके से हम ट्रेड करेंगे। तो मतलब कहीं पे भी खुले, जैसे अगर मान लीजिए यहाँ पे फोर्टी फोर थाउजेंड पे खुलेगा तो एक साइकोलॉजिकल लेवल भी रहेगा यहाँ पे, एंड इसी रेंज के अंदर ये ट्राई करेगा कि मंडे को इसी के अंदर ही क्लोज हो जाए, क्योंकि एक पॉज लेना बड़ा ज़रूरी है वापस से एक अच्छा मोमेंटम करने के लिए। तो यहाँ पे आप देखो काफ़ी टाइम यहाँ पे सपोर्ट लेने के बाद इसने इसको ब्रेक डाउन किया एंड काफ़ी अच्छी यहाँ पे रैली इसने दिखाई थी, राइट। मान लीजिए थोड़ा गैप अप यहाँ पे खुल जाता है तो अगेन वही sideways मोमेंटम रहने वाला है कि इसी रेंज के अंदर ये बना रह सकता है। मान लीजिए अगर थोड़ी बड़ी कैंडल बना देता है फाइव मिनट्स की तो हो सकता है कि ऊपर चला जाए, लेकिन मोस्टली जो है चांसेस इसी के अंदर रहने के हैं। गलती से गैप डाउन अगर खुल जाता है तो फिर इनसाइड कैंडल यहाँ पे बन जाएगी। हम इस वाली रेंज को डिफाइन कर लेंगे कि ये इसके अंदर बना रह सकता है फॉर द नेक्स्ट वन और टू डेज। तो उसमें फिर आप वही कॉलर पुट सेल करके इसके अंदर आप बैठ सकते हो एक एसएल के साथ। ओके, तो Next week में जो है मैं कोई ट्रेंडिंग मार्केट इतना एक्सपेक्ट कर नहीं रहा हूँ कि बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग हो जाएगा। अगर मंडे को डिफाइन हो जाएगा, अगर कहीं क्लोजिंग अपर या लोअर लेवल पे देता है फोर्टी फोर फोर हंड्रेड के आसपास अगर क्लोजिंग करता है मंडे को, या फिर फोर्टी थ्री थाउजेंड फोर हंड्रेड के आसपास अगर क्लोजिंग करता है, तभी हम इसको ट्रेंडिंग कंसिडर करेंगे, वरना पूरे वीक के लिए आप इसको बस सेफली ऑप्शन सेल करके इसे बैठ सकते हो, राइट। तो अब एक बार हम कुछ stocks डिस्कस कर लेते हैं कि कौन सा आप stocks ट्रेड कर सकते हो। अपोलो हॉस्पिटल हमने अभी दो वीक्स पहले यहाँ पे हमने डिस्कस किया था कि ये काफ़ी अच्छा लग रहा है ये इस लेवल पे। तो यहाँ पे आप देखोगे इस लेवल पे जैसे ही इसने ब्रेकआउट किया तो काफ़ी अच्छा इसने यहाँ पे रैली दिखाई। तो 4600 से लेकर इसने 5200 तक का भी मोमेंटम किया हुआ है, तो 600 पॉइंट का ये मोमेंटम था, काफ़ी अच्छा हमें यहाँ पे देखने को मिला। तो अब हम देख लेते हैं कुछ अच्छे stocks जो मुझे अभी लग रहे हैं वीकली बेसिस पे। एक स्टॉक है जुबिलेंट फूड, अगर आप यहाँ पे देखोगे तो पहले क्या था कि कंटिन्यूसली यहाँ पे डाउनफॉल आया पिछले पूरे साल में, एंड इस साल के शुरुआत से इसने एक बेस बनाने का ट्राई कर दिया है। यहाँ पे ये हायर हाई फॉर्म कर रहा है एंड हो सकता है कि अगर ये इस लेवल को ब्रेक करे एंड हम एक छोटे से एसएल के साथ इसको अगर ये एक्स है तो हम यहाँ पे टू या थ्री एक्स का टारगेट लेके चल सकते हैं। तो Next week एक अच्छा प्रोबेबिलिटी है इसके पास कि अगर ये राउंड लेवल के आसपास भी ट्रेड कर रहा है फाइव हंड्रेड के आसपास, तो जैसे ही फाइव हंड्रेड का लेवल ब्रेक करता है अगर फ्लैट ओपनिंग के बाद, तो हम इसको बाय कर सकते हैं। एंड ये इन्वेस्टमेंट पर्पस के लिए भी आप इसको बाय कर सकते हो। अराउंड नाइन हंड्रेड का अगर इसका हाई है एंड जुबिलेंट फूड्स ऐसा तो है नहीं कि अभी बंद होने वाली है। एंड अगर आप यहाँ पे भी टारगेट ना लेके यहाँ तक भी अगर आप लेके चलोगे सिक्स फोर्टी तक, तो भी रिस्क रिवॉर्ड इसके अंदर काफ़ी अच्छा बैठता है यहाँ पे, क्योंकि अगर आपका यहाँ पे इतना सा छोटा सा रिस्क है एंड यहाँ पे पाने के लिए आपके पास थ्री टू फोर एक्स मतलब four to five X type की चीज़ है यहाँ पे। तो जो एस एल आपका बना सिर्फ ट्वेंटी रुपीज़ का बना एंड पाने के लिए यहाँ पे वन फोर्टी है, तो वन इस टू सेवन का यहाँ पे टारगेट है। ऐसा नहीं कि इमीडिएटली रीच हो जाएगा, थोड़ा स्लो एंड स्टडी करके मान लीजिए ऐसे ऐसे करके साल के एंड तक तो आई थिंक सिक्स फोर्टी इसमें रीच हो जाना चाहिए, राइट। एंड अगर आपको पूरा आ, साल भी नहीं होल्ड करना है तो सिर्फ Next week के लिए आप एक छोटा सा एसएल दे के इसको प्लान कर सकते हो। तो वन इस टू टू का तो आप इसके अंदर लेके चल सकते हो। नेक्स्ट स्टॉक देख लेते हैं एच सी एल टेक। हमने पहले भी डिस्कस किया था इसको, लेकिन उसने उतना मोमेंटम किया नहीं एंड लेकिन हमारा स्टॉप लॉस भी इसने हिट नहीं किया था। जब ये यहाँ पे था, हमने यहाँ का इसको डिस्कस किया था, इसे थोड़ा सा ब्रेकआउट जरूर किया पर नीचे आ गया, लेकिन हमारा जो एसएल था वो यहाँ पे था जो कि अभी तक इंटैक्ट है। तो अगर आपने अभी भी इसको बाय नहीं किया तो आप इसको कर सकते हो, काफ़ी अच्छे लेवल पे यहाँ पे दिख रहा है। तो वन वन फाइव जीरो के ऊपर जैसे ही अगर निकलता है Next week, तो Next week एक बुलिश मोमेंटम जो है हमें IT stocks के अंदर देखने को मिल सकता है। तो इसके अंदर एक काफ़ी अच्छा मोमेंटम यहाँ पे बन सकता है। तो हो सकता है कि ये इसके बाद थोड़ा कंटिन्यूसली रैली दिखाए एंड उसके बाद यहाँ पे जो अपना प्रीवियस रेजिस्टेंस था यहाँ तक पहुँचने का ये ट्राई करेगा।
थोड़े से स्विंग trading के लिए ये स्टॉक है जो कि अभी लेवल अच्छा दिख रहा है इनका and I think you should not miss these stocks and investment purpose के लिए भी आप इनको ले सकते हो, जो काफ़ी अच्छे लेवल पे ब्रेकआउट करने वाले हैं। एक स्टॉक है एच यू एल, मतलब हिंदुस्तान यूनिलीवर, पहले शायद एच यू एल इसका I T M हुआ करता था। तो अब यहाँ पे आप देखोगे एच यू एल तो काफ़ी अच्छे यहाँ पे देखोगे आप कई काफ़ी बार मल्टीपल इसने यहाँ पे रेजिस्टेंस लिया हुआ है एंड एक इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर का पैटर्न भी यहाँ पे बन रहा है, राइट। तो यहाँ पे आप देखोगे कि एक क्लोजिंग भी इस वीक इसने काफ़ी अच्छी करी है, सेलर्स ने ट्राई करा लेकिन फिर नीचे नहीं ला पाए एंड 2700 के जो साइकोलॉजिकल लेवल है उसके ऊपर भी इसने क्लोज किया हुआ है। तो अगर फ्लैट ओपनिंग के बाद ये इसका हाई ब्रेक करता है, यहाँ पे छोटी सी ट्रेंड लाइन भी आपको जारी होगी, तो जैसे ही ये ब्रेक करता है तो एक काफ़ी अच्छा मोमेंटम कर सकता है। हो सकता है कि सौ रुपये का मोमेंटम ये नेक्स्ट वीक के अंदर ही अंदर कर दे, तो इसको भी आप कर सकते हो। एंड छोटा सा एसएल इसका जो रहेगा इसी कैंडल के नीचे का आप लगा सकते हो, तो अराउंड ये आप मान के चलिए सेवेंटी एट्टी रुपीज़ का एसएल है एंड वन फोर्टी टाइप्स का आप इसमें टारगेट रख सकते हो। तो इसके भी आप futures जो अगर थोड़ा अच्छे एपिटाइट से करते हैं आप futures बाय कर सकते हो, या फिर आप इसमें नॉर्मली भी जैसे ट्रेड लेते हैं वैसे आप कर सकते हो, राइट। तो लास्ट स्टॉक हम देख लेते हैं एक एच डी एफ सी या फिर H D F C bank, दोनों ही काफ़ी अच्छे दिख रहे हैं, बट आप इसमें से कोई भी एक स्टॉक चूज कर सकते हो क्योंकि दोनों थोड़ा सिमिलर ही मोमेंटम करेंगे। यहाँ पे आप देखोगे नीचे आने का ट्राई तो किया, लेकिन यहाँ पे प्रीवियस जहाँ पे सपोर्ट था इसका, इसने यहीं पे एक हैमर टाइप की क्लोजिंग दी है एंड थोड़ा काइंड ऑफ इनसाइड कैंडल भी बनाए। तो जैसे ही इसका हाई ब्रेक होता है टू सिक्स सिक्स फोर के ऊपर जैसे ही अगर ये निकलता है तो इतना सा छोटा सा एसएल दे के आप इसको प्लान कर सकते हो। एंड हो सकता है कि अगर नेक्स्ट वीक जैसे कि nifty भी ऑल टाइम हाई पे जा रहा है तो ये भी एक ट्राई करेगा कि ट्वेंटी एट हंड्रेड के लेवल तक पहुंच जाए दो तीन वीक्स के अंदर, ओके। तो जो काफ़ी छोटा एसएल यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा and one is to two three types का मोमेंटम यहाँ पे बन सकता है। Similarly H D F C bank अगर आप इसमें देखना चाहो तो H D F C bank भी मैं आपको दिखाता हूँ, पर एच डी एफ सी और H D F C bank में से आप सिर्फ किसी एक को ही चूज कीजिएगा। यहाँ पे आप देखोगे थोड़ी कैंडल बड़ी है, एसएल थोड़ा यहाँ पे बड़ा आपको लगेगा, तो इसलिए मैं एच डी एफ सी ही प्रेफर कर रहा था। एंड मान लीजिए bank nifty ने कुछ अच्छा मोमेंटम नहीं किया बाय चांस नेक्स्ट वीक, तो H D F C bank भी भागेगा नहीं, ओके। तो इसलिए हमारा जो फोकस है सिर्फ nifty ऑल टाइम हाई के पास अब पहुंच चुका है, तो हो सकता है कि एच डी एफ सी भी एक अच्छा मोमेंटम दिखाए। एंड nifty जो है आजकल थोड़ा trading ज़्यादा है bank nifty से, तो bank nifty हो सकता है कि पॉज ले ले एंड nifty जो है मोमेंटम कर दे, उसके अंदर जो है रैली के अंदर H D F C participate कर सकता है, ओके। तो हमने चार स्टॉक डिस्कस किए थे, Jubilant food, H C L tech, H D F C and Hindustan Unilever, right. तो ये चार stocks आप इसको ट्रैक कर सकते हो किस तरीके से नेक्स्ट वीक मोमेंटम रहेगा। मैं भी ट्राई करूंगा कि इसको बाय करूं अगर मतलब फंड्स थोड़े फ्री होते हैं तो। बाकी क्योंकि मेरा तो मेनली nifty bank nifty का ही रहता है, लेकिन अगर कुछ अगर बनता है इसमें तो मैं भी इसको ट्रेड करूंगा, ओके।
तो I think that's all for today guys, and video अच्छा लगा हो तो डेफिनेटली वीडियो को लाइक कीजिए एंड अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। अभी सिर्फ अराउंड 185 सब्सक्राइबर्स और अगर हमारे हो जाते हैं तो 1000 का लेवल हम रीच कर जाएंगे and I would be very grateful to all of you guys, right. तो that's all for today guys.